अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे शेयर करूंगी besan ka chilla की रेसिपी, जो कि एक हेल्दी और न्यूट्रिशियस रेसिपी है। बनाने में ये बहुत आसान होती है और आप इसे ब्रेकफास्ट या डिनर में भी बना सकते हैं। ये एक हल्की फुल्की और झटपट बन जाने वाली रेसिपी है। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बोल में besan ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने besan लिया है वन एंड हाफ़ cup और इसी के साथ में हम कुछ मसाले ले लेंगे, जो है वन फोर्थ टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून garam masalaa powder, one fourth teaspoon paprika powder और one fourth teaspoon chilli flakes और साथ में वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर। और यहाँ पे मैं थोड़ा पानी डाल रही हूँ और इसे मिक्स कर लेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ पोर नहीं करना है। और इसे देखिए अभी हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मुझे पानी और कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा और पानी ऐड किया है। तो बैटर को हम यहाँ पे ज़्यादा थिक भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा लिक्विड भी नहीं करेंगे, बस सेमी लिक्विड सा बैटर बना लेंगे। और अब हम कुछ वेजिटेबल्स ले लेंगे साथ में। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ वन cup चॉप्ड किए हुए प्याज, साथ में ले लेंगे वन cup चॉप्ड किए हुए टमाटर। वेजिटेबल्स आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। आप चाहे तो कैप्सिकम ले लें या फिर गाजर ले लें चॉप किए हुए, जो आपको वेजिटेबल्स पसंद हो आप वैसे ले सकते हैं। और इसके साथ में हम ले लेंगे हरा धनिया चॉप किया हुआ। और मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे काफ़ी थिक लग रहा था बैटर। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके देख लेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर लेंगे। और इसी के साथ में मैं थोड़ा ajwain भी ले रही हूँ। अगर आपको डाइजेस्टिव इश्यूज़ है तो आप थोड़ा ajwain ले लें। और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और अब हम एक पैन ले लेंगे और पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर उसमें हम ले लेंगे टू टीस्पून के जितना ऑयल। और जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए फिर हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और फिर इसमें चीला का बैटर डालना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें डालकर इसे हल्के हल्के से स्प्रेड करना है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप इस पॉइंट पे चॉप की हुई हरी मिर्ची को स्प्रिंकल कर सकते हैं ऊपर से। और अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे रखा है और ये नीचे से अच्छे से पक चुका है। और अब हम इसे फ्लिप कर देंगे और तीन से चार मिनट के लिए और इसे पका लेंगे। और आप इसे हल्का हल्का सा प्रेस कर सकते हैं। और गैस का फ्लेम इस पॉइंट पे फुल मत कीजिएगा क्योंकि जितनी ही इसकी कुकिंग प्रोसेस स्लो होगी besan अंदर से उतना ही सॉफ्ट होगा। और इसी तरह से हम फ्लिप करते हुए इसे पका लेंगे।
तो यहाँ पे देखें चीला हमारा अच्छे से कुक हो चुका है और अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। और आप इसके ऊपर थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है लेमन जूस के साथ। और साथ में थोड़ा सा पेरी पेरी मसाला भी ऐड कर सकते हैं, ये optional है। और अगर आप इसे चटनी के साथ सर्व करेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए यहाँ पे हम चटनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम हरा धनिया ले लेंगे और साथ में एक मुट्ठी भरकर पुदीना ले लेंगे और दो कली लहसुन की ले लेंगे। और यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्च ली है, आप हरी मिर्च अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं टेस्ट के मुताबिक। और इन सभी को हम मिक्सी जार में डाल लेंगे। साथ में डाल लेंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक डाल लेंगे और साथ में थोड़ा लेमन जूस डाल लेंगे। लेमन जूस डालने से इसका जो कलर है ग्रीन वो बहुत अच्छा आता है, क्योंकि अक्सर जब हम चटनी बनाते हैं तो हमारी जो चटनी का कलर है वो थोड़ी सी काली पड़ जाती है क्योंकि पुदीना की वजह से। तो अगर हम इसमें लेमन जूस डालेंगे तो इसका जो हरा भरा कलर है वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर भी बहुत प्यारा आया है। तो यहाँ पे हमारी हरी चटनी बनके तैयार है। और आप इसे सर्व करें चीला के साथ, बहुत टेस्टी लगेगी और इन्जॉय करें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना फेसबुक और इंस्टाग्राम लिंक शेयर किया है, आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching my video. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।